कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और कैंट विधानसभा से प्रत्याशी सूर्यकांत धस्माना जी हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। सर, आप पर कांग्रेस ने फिर से भरोसा किया, किस तरीके से आप कैंट की जनता को इस बार रिझाने में और एक बार भरोसा दिलाएंगे कि कांग्रेस उनका विकास करेगी?
नहीं, हम रिझाएंगे नहीं उन्हें, हम उनको वास्तविकता बताएंगे कि 10 साल जब से कैंट बनी है तब से लेके अब तक इस पूरे विधानसभा क्षेत्र में जो यहाँ के प्रतिनिधियों को करना चाहिए था उन्होंने नहीं किया। अस्पताल जो एकमात्र सरकारी अस्पताल है प्रेमनगर में, उसका उच्चीकरण नहीं कर पाए। वहाँ पर एमआरआई मशीन हो, सिटी स्कैन हो, कार्डियक यूनिट हो, न्यूरोलॉजी हो, वहाँ पर कोई विभाग ही नहीं है। यहाँ पर तमाम जो हिंदुस्तान के बंटवारे के वक्त पाकिस्तान से आए हुए लोग हैं, उनके उनकी ज़मीनों का मालिकाना हक नहीं मिला। तीन हज़ार लोग हैं जिनकी रजिस्ट्री होनी है, वो आज तक नहीं हो पाई। यहाँ पर छोटी बिंदाल से जो बाढ़ ग्रस्त क्षेत्र है, पूरा बल्लूपुर से लेकर के चोरखाले से लेकर के और गोविंदगढ़ तक, टीचर्स कॉलोनी तक, सैकड़ों लोग बर्बाद हो जाते हैं हर बरसात में। उनके उस बाढ़ से बचने का कोई अभी तक रास्ता आज तक किसी ने नहीं निकाला। इस पूरे क्षेत्र में जो लो लाइंग एरियाज हैं, वहाँ जल भराव की जो समस्या है, किसी ने उसको एड्रेस नहीं किया। यहाँ पर जो वरिष्ठ नागरिक हैं उनकी सुरक्षा का इंतजाम किसी ने नहीं किया। स्वास्थ्य सेवाएं जर्जर हैं, महंगाई, बेरोजगारी, ये तो पूरे प्रदेश का इशू है, लेकिन कैंट विधानसभा में जो तमाम समस्याएं यहाँ पर हैं, उन समस्याओं के समाधान के लिए जनप्रतिनिधियों ने, विधायक ने, सांसद ने, सरकार ने कोई काम नहीं किया। इसको हम बता रहे हैं, पाँच साल से उनके लिए संघर्ष कर रहे हैं और जनता जानती है कि कौन उनके साथ खड़ा है। इसलिए मुझे पूरा भरोसा है कि जनता इस बार हमको चुन करके भेजेगी।
अच्छा सर, एक चीज़ ये थी कि 2017 में भी आप इसी सीट से थे, लेकिन क्योंकि मोदी लहर बहुत ज़्यादा देखने को मिली उस समय, इस बार मोदी इफेक्ट बहुत कम है, तो लगता है कि जनता इस बार कांग्रेस की तरफ रुख करेगी। खासतौर से कैंट विधानसभा सीट में भी अगर कहें तो बहुत ज़्यादा मार्जिन 2017 में भी नहीं रहा था।
देखिए, कैंट विधानसभा का या पूरे राज्य का इस समय जो हालात हैं, जनता भारतीय जनता पार्टी की सरकार को बाहर का दरवाज़ा दिखाना चाहती है और कांग्रेस को सत्ता मिलाना चाहती है। पहली बात, पाँच सालों में जनता ने महंगाई से लेकर के, बेरोजगारी से लेकर के, जर्जर स्वास्थ्य सेवाओं से लेकर के, किसानों की आत्महत्या से लेकर के ये सारा तमाशा देखा है। तीन तीन मुख्यमंत्री पाँच साल में प्रचंड बहुमत के बाद बदल दिए गए, ये जनता ने देखा है। इस राज्य में ग्यारह मुख्यमंत्री इक्कीस सालों में हुए और ग्यारह मुख्यमंत्रियों में से आठ बीजेपी के खाते में आते हैं, ये जनता ने देखा है। जनता ने देखा है कि किस प्रकार से विकास से मरहूम हो जाता है पूरा राज्य जब बीजेपी आती है। तो चाहे कैंट हो चाहे पूरा राज्य हो, जनता इस समय बीजेपी से निजात चाहती है, उनसे छुटकारा चाहती है। तो इसलिए वो भी हमारे, मैं समझता हूँ, पक्ष में होगा। और जिस लहर की बात आप कर रहे हैं, अब हो गया, देश की जनता ने बहुत ताली बजा ली, थाली बजा ली, जिस प्रकार से लाखों लोग मर गए। Uttarakhand में ही पूरे राज्य में साढ़े सात हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हुई। जिस जगह मैं खड़ा हूँ इसी गांव में छिहत्तर लोगों की मौत हुई, कोई उनको पूछने नहीं आया, कोई उनको देखने नहीं आया, किसी ने उनकी दवा की बात नहीं करी, किसी ने उनके अस्पताल की बात नहीं करी। तो जनता इतना भुगत चुकी है, उसके बाद कौन सी लहर, कहाँ की लहर? इस समय कोई लहर नहीं। जनता में एक ही लहर है, परिवर्तन की लहर, और परिवर्तन करके रहेगी। कांग्रेस को इस राज्य के अंदर सत्ता में बैठाने का काम इस प्रदेश की जनता ही करेगी, ये मैं दावे के साथ कह सकता
अच्छा सर, भाजपा ये भी कह रही है कि 60 पार इस बार वो करेंगे क्योंकि 60 पार का नारा वो दे रहे हैं। लगता है कि 60 पार आसान है उनके लिए इस बार?
हूँ। बिल्कुल आसान है। उन्होंने जब डीजल और पेट्रोल सौ पार कर दिया तो चीनी और आलू साठ पार करने में क्या देर लगाएंगे वो? उनका नारा है साठ पार, अब वो साठ पार क्या? आलू और चीनी। तो आलू और चीनी साठ पार कर देंगे अगर दोबारा जनता ले आई तो। जनता ये गलती नहीं करेगी।
अच्छा सर, एक आखिरी सवाल, आपको इस बार जनता चुन के विधानसभा पहुंचती तो सबसे पहला क्या काम करेंगे आप, अ, खास तौर से अपनी विधानसभा के लिए?
जनता को प्रणाम करूंगा, उनको धन्यवाद दूंगा कि इतनी जन विरोधी सरकार से उन्होंने पीछा छुटवाया। दूसरा काम मैंने आपको बताया, इस पूरे विधानसभा क्षेत्र में स्वास्थ्य सेवाओं को ठीक किया जाएगा। हमारे तमाम वो लोग जिनकी रजिस्ट्रियां आज तक नहीं हो पाई, उनको मालिकाना हक नहीं मिल पाया, ज़मीनों का पाकिस्तान से आने के बाद उनका मालिकाना हक दिलाया जाएगा, मलिन बस्तियों को मालिकाना हक दिलाया जाएगा। इस क्षेत्र में स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर किया जाएगा, शिक्षा की व्यवस्था को अच्छा किया जाएगा। हर वार्ड स्तर पर हम ऐसा इंतजाम करेंगे कि जनता को मेरे पास ना आना पड़े, मैं चल करके उनके पास जाऊं, उनकी समस्या सुनूं और उनकी समस्या का ऑन द स्पॉट समाधान करूं।
सर बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो ये सूर्यकांत धस्माना थे जिन्होंने बताया कि कैंट विधानसभा से अगर यदि वो जीतकर विधानसभा पहुंचते हैं तो इस विधानसभा को एक आदर्श विधानसभा के रूप में वो विकसित करेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट सागर बिष्ट के साथ मैं Subhash Gaur, news world India, Dehradun.